जी नमस्कार, आप सबका स्वागत है Ecosynk Agrotech के ऑडियो पॉडकास्ट में और हम बात कर रहे हैं पपीते की खेती के ऊपर और इसकी विस्तार से चर्चा कर रहे हैं हमारी इस ऑडियो पॉडकास्ट में, जिसमें कि हम अभी तक 11 ऑडियो बना चुके हैं, जो कि इसके पहले के 11 ऑडियो हैं। सारी स्टेप्स वैरायटी के सिलेक्शन से लेकर पपीते के लिए ज़मीन के उपयुक्त ज़मीन के चुनाव से लेकर उसके पौधे के खेत पर रोपण तक और उसकी गर्मी से सुरक्षा कैसे की जाए, इस प्रकार के सारे उपायों के बारे में हम बात कर चुके हैं। और इसी सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए हम अब बात करने जा रहे हैं हमारे पपीते के ऊपर हमारी सारी varieties sunberry, iceberry, greenberry, raspberry, हमारी ये वेराइटीज़ जिन जो पिछले पंद्रह साल से हमारे पूरे देश के अंदर जो सफलतापूर्वक काफ़ी अच्छे रिस्पांस के साथ में काम कर रही हैं, इनके ऊपर हम विस्तार से किसान को अधिक से अधिक जानकारी देने के लिए इस ऑडियो पॉडकास्ट को बना रहे हैं। और इस वक्त इस ऑडियो पॉडकास्ट के अंदर हम बात करने जा रहे हैं पपीते के पौधे के वाटर मैनेजमेंट, यानी कि उसके सिंचाई की व्यवस्था और उसके फर्टिगेशन, यानी कि उस पर जो खाद और पोषण का जो व्यवस्था है, उसका मैनेजमेंट है, वह कैसे किया जाए। तो मेरे साथ जुड़े हुए हैं मिस्टर किशोर राव और हम इसके ऊपर आप लोगों की जानकारी बढ़ाने के लिए चर्चा कर रहे हैं। तो स्वागत है मिस्टर किशोर राव का, हमारे टेक्निकल पर्सन, हमारे फील्ड एग्जीक्यूटिव, हमारे फील्ड ऑफिसर है, चीफ ऑफिसर है हमारी फील्ड के, जो बहुत लंबा अनुभव रखते हैं, पिछले पंद्रह साल से लगातार किसानों के साथ सीधे संपर्क में हैं। लगभग हर दिन, लगभग हर दिन आ, ये किसानों के खेतों पर विज़िट कर रहे हैं, करते आ रहे हैं कई सालों से, सीधे सीधे उनसे फ़ोन पर संपर्क में रहते हैं लगातार और हर प्रकार की समस्या देखी है और हर प्रकार के समस्या के समाधान और उपाय जानते हैं, हर प्रकार की पोषण की और बचाव की, बीमारियों से बचाव की, रक्षा की, सारी प्रकार के उपायों के बारे में गहन जानकारी रखते हैं। तो आइए जुड़ते हैं किशोर राव जी के साथ में और बात करते हैं वाटर मैनेजमेंट के बारे में कि पानी और सिंचाई की व्यवस्था कैसी रखनी चाहिए हमें पपीते में।
जी सर, देखिएगा, जब प्लांट हम लगा देते हैं उसके बाद वाटर मैनेजमेंट उतना ही ज़रूरी है जितना हम धूप से प्लांट को बचाने के लिए जो क्रॉप कवर लगाते हैं, उतना ही ज़रूरी होता है वाटर मैनेजमेंट।
जी, क्रॉप कवर के लिए हमने पिछले ऑडियो में बात की है गर्मी से बचाव कैसे की जाए क्रॉप कवर के द्वारा और खुद घर पर कैसे क्रॉप कवर बनाएँ, इसके बारे में बात की और इस पर हमने वीडियो भी बनाया है और उस वीडियो को भी अपलोड किया। आप उसे भी हमारे आ, हमारे इस सीरीज़ के अंतर्गत और हमारे इस चैनल पर, इस यूट्यूब चैनल के ऊपर आप उसे आसानी से ढूंढ सकते हैं, देख सकते हैं और उसकी लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन दे देंगे। जी बताइए।
देखिए सर, कई कृषक जो मैंने पिछले ऑडियो में भी बताया था कि जो अनुभवी कृषक है, जो कई साल से पपीता 10-15 साल से लगा रहे हैं, उनको तो बहुत अच्छे से पता होता है कि वाटर मैनेजमेंट यदि पपीते में रखा है तो मोर्टेलिटी मतलब प्लांट डैमेज जो होते हैं वो पूरा वर्कआउट डिपेंड करता है आपके पानी का मैनेजमेंट। क्योंकि पपीते की हम सीधी सीधी बात करें तो पपीता बहुत सेंसिटिव प्लांट होता है, काफ़ी नाजुक प्लांट होता है और पपीते में अधिकतर हमने देखा है कि फंगल इन्फेक्शन मतलब जड़ से संबंधित जो बीमारियाँ होती है, फफूंद होती है, जो फंगल इन्फेक्शन होते हैं, ये जब भी मौसम के बदलाव होते हैं उस समय पर पपीते में फंगल सबसे ज़्यादा मौजूद हो जाती है, रूट्स के अंदर, लीफ के अंदर। तो एक पपीते का बहुत बड़ा, पपीते में बहुत बड़ा वाटर मैनेजमेंट का हाथ होता है फंगल इन्फेक्शन के लिए। तो आज हम बात जो कर रहे हैं वाटर मैनेजमेंट की, ये बहुत इम्पोर्टेंस विषय है, बहुत ज़रूरी विषय है कि कृषक जब पपीता लगाता है उसके बाद उसका पानी कैसे चलना चाहिए और कितनी देर चलना चाहिए और कौन से समय तक, कब तक कैसा चलना चाहिए, तो वो मैं आप बताने जा रहा हूँ। देखिए, जब सीधा हम प्लांट लगा देते हैं,
यानी कि हम बात कर रहे हैं एकदम शुरुआती स्टेज में अभी कि जिसमें कि पौधे को हमने अभी प्रत्यर्पण किया ही है, यानी कि उसका transplantation किया ही है, अभी रोप को हमने खेत पर लगाया ही है।
शुरुआती तौर की बात कर रहे हैं, बराबर। देखिए, पौधा लगाने से लेके नब्बे दिन, मतलब तीन महीने, सीधी बात करें तो तीन महीने आपको वाटर मैनेजमेंट बहुत सोच समझ कर देना है। शुरुआती दौर में जैसा पौधा लग गया उसके बाद आपको कम से कम पाँच रोज या चार रोज तक नमी अच्छे से बना के रखना है। अच्छे से बना के मतलब ये कि जब पौधा लगाया तो चार से पाँच घंटा आपका ड्रिप चलना चाहिए पहले दिन, पौधा लगाने के बाद पहले दिन।
अच्छा अच्छा।
अब पहले दिन चार से पाँच घंटा इसलिए चलाएँगे कि जैसे जब हम गड्ढा करते हैं, गड्ढा करने के बाद जब हम हल्की मिट्टी ऊपर से डालते हैं, क्योंकि लट्टू है, हम दबाई तो नहीं करेंगे, सीधी सी बात है। मिट्टी को हल्का हल्का हम प्रेस कर देते हैं लट्टू के ऊपर, और उसके अंदर जो ऑक्सीजन रह जाता है मिट्टी के अंदर जो ऑक्सीजन रह जाता है, जब हम चार से पाँच घंटा पानी चलाते हैं तो उसका ऑक्सीजन पूरा बाहर आ जाता है गड्ढे के अंदर का।
हम्म हम्म। जी। अच्छा।
जो गड्ढा रहता है उसमें लट्टू रहता है, ऊपर से मिट्टी डालते हैं, तो चार पाँच घंटे में वो ऑक्सीजन पूरा बाहर आ जाता है और खेत की मिट्टी और लट्टू का मिट्टी पूरा प्लस में हो जाता है। जब पानी जाता है तो वो आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, प्लस हो जाते हैं।
अच्छा अच्छा।
जब तक आपका एयर नहीं निकलेगा उस गड्ढे के अंदर का, पहले दिन पानी की अधिकता नहीं दी और पर्टिकुलर कृषक आप इस चीज़ को ध्यान रखना, यदि किसी पौधे के पास प्रॉपर पानी पहले दूसरे दिन नहीं गया तो वहाँ का पौधा आपको मुरझाया हुआ दिखेगा, पीलापन आएगा, नीचे की पत्तियाँ पीले होने लगेगी, ये उसके सिम्टम्स दिखते हैं पानी की कमी के कारण।
हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा।
कब? जब पौधा हमने लगाया है उसके उसी दिन, उसके दो तीन दिन बाद आपको ये सिम्टम्स दिखाई देंगे।
जी। जी।
तो पहले दिन आप भरपूर पानी दें, गड्ढे के अंदर जितना भी ऑक्सीजन है वो बाहर करें। उसके बाद जब हम पानी देंगे, एक दिन छोड़कर, पहले दिन पाँच घंटा चलाया, उसके बाद आप दो घंटा तीन घंटा चलाएं, तीसरे दिन भी दो से तीन घंटा चलाएं। कई कृषकों की ज़मीन अलग होती है, ज़मीन की मिट्टी की क्वालिटी अलग होती है। जहां भारी सॉइल है, किसान जानता है, प्रैक्टिकली किसान बहुत अच्छे से जानता है कि मेरी ज़मीन में मैंने यदि चार घंटा चला दिया तो उस वो एकदम पानी बराबर पहुंच जाएगा। किसी ज़मीन में दो घंटा चलाया तो उसको पता चल जाएगा कि हाँ दो घंटे में मेरी ज़मीन में पानी पर्याप्त हो गया। तो प्रैक्टिकली कृषक को अपनी ज़मीन की क्वालिटी और गुणवत्ता अच्छे से पता होती है। तो मेरा कहने का निवेदन यही है किसान भाइयों से कि जब आपकी ज़मीन में आप पानी चलाए तो आप सिर्फ को आपको इतना समझना है कि हाँ इतनी देर में ड्रिप चलाऊंगा तो पानी में मेरी ज़मीन में नमी अच्छे से बढ़ जाएगी। ये हो गया कि आपने दो से तीन बार पानी पेट भर के दे दिया। अब इसके बाद का विषय काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि जब पौधा लग जाता है और ऊपर से उस समय टेम्परेचर की यदि हम बात करें तो पपीता अधिकतर फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई सबसे ज़्यादा लगने का समय आपका 25 फरवरी से लेके 25 मई के बीच का समय पपीते में सबसे ज़्यादा होता है। और हम पपीते की बात करें सहादा जैसे बेल्ट महाराष्ट्र के अंदर, तो वहाँ पर पपीता सबसे अधिक लगता है 15 मार्च से 15 अप्रैल तक।
हम्म। अच्छा।
15 मार्च से 15 हाई टेम्परेचर, वो लोग गर्मी में ही सबसे ज़्यादा लगाते हैं।
हम्म हम्म।
हालांकि कई जगहों पर ये समय में एमपी में भी लगता है, छत्तीसगढ़ में भी लगता है। छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा आपका अप्रैल मई में ही सबसे ज़्यादा लगता है।
हम्म हम्म।
कर्नाटक आंध्रा में तो जून जुलाई का लगता है।
हम्म साउथ इंडिया में हम देखते हैं कि जून के बाद में लगता है, जुलाई में लगता है, अगस्त में लगता है।
तो हाँ बराबर, सब बराबर है, बराबर
साउथ इंडिया में अलग लगता है। उत्तर भारत में हम देखें तो हमें लगता है कि सारे उत्तर भारत का समय जो है बेहतर ये गर्मी का ही है।
बराबर। तो ये जो है इसमें यदि हम गर्मी को देखें कि 40 डिग्री के लगभग 45 डिग्री टेम्परेचर हो, 45 डिग्री टेम्परेचर रहता है, तो उस समय पानी गर्मी को देखते हुए ज़्यादा ना बढ़ाए।
जी।
सबसे पहला महत्वपूर्ण विषय, किसानों को कई बार ये लगता है कि गर्मी जितनी बढ़ रही है मैं पानी ज़्यादा दूं, तो ये सबसे गलत तरीका होता है पानी का।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
आपको शुरुआती 90 दिन आपका ज़्यादा से ज़्यादा हाईएस्ट शेड्यूल यदि गया, एक दिन छोड़कर आपको 45 मिनट 40 मिनट पानी आपको ड्रिप से चलाना है।
पैंतालीस से चालीस मिनट एक दिन छोड़कर। सिर्फ जितनी बड़ी छतरी ऊपर है उतनी गोल राउंड में नमी आपका बढ़ना चाहिए, बहुत ज़्यादा नमी नहीं बनाना है।
हम्म। यानी बहुत ज़्यादा नमी नहीं बनना चाहिए।
और आप यदि गर्मी के समय में दोपहर में देखेंगे तो मन ऐसा करेगा अभी मोटर चालू कर दो, क्योंकि उसके पत्ते एकदम लूज हो जाते हैं।
अच्छा। अच्छा।
तो पानी चेक करने का तरीका जो होता है, अर्ली मॉर्निंग सुबह सात बजे और शाम को सात बजे पौधा अपना कैरेक्टर भी दिखा देता है कि मेरे को पानी का रिक्वायरमेंट है या नहीं है,
अच्छा। यानी कि दोपहर में जो पौधा मुरझाया हुआ दिखता है तेज़ गर्मी में, उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है।
की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं
उसे शाम को देखो और सुबह सुबह का देखो कि उस समय पौधे की अवस्था क्या है, उसकी स्थिति क्या है, क्या वो मुरझाया है कि नहीं, तब वो जो असली जो उसके लक्षण है वो उस समय पता चलेंगे।
बराबर वो सुबह और शाम में पता चले। ग्यारह मैं गारंटी देता हूँ, कई कृषकों के यहाँ समस्या आती है कि सर मैंने दस दिन से पपीते में पानी नहीं दिया, मेरा मोटर पंप खराब हो गया, ट्यूबवेल खराब हो गया, कुछ भी ए टू जेड प्रॉब्लम आती है। मैं गारंटी देता हूँ दस दिन पपीते में एक भी बूंद पानी मत चलाना। यदि पौधा आपका चालीस दिन का हो गया, पैंतीस दिन का हो गया है, तो दस दिन भी पानी नहीं दो तो भी आपका प्लांट नहीं मरेगा।
हम्म हम्म। अच्छा।
ये श्योरिटी है पपीते की कि वो नहीं मरता है।
हम्म हम्म।
लीप नीचे की जल जाएगी, लेकिन मेन टॉप पर चार पत्ती बनी रहेगी।
अच्छा।
यदि आपने पानी की अधिकता कर दी तो ये श्योरिटी है कि आपका प्लांट 99 परसेंट कॉलर राट और डंपिंग अप से मरेगा।
कॉलर रॉट और डंपिंग ऑफ ये दोनों फंगस से संबंधित बीमारियाँ और बहुत तेज़ गर्मी और ज़्यादा नमी से यह बीमारियाँ बड़ी तेज़ी से फैलती हैं।
दोनों फंगस
और हम जानते हैं कि फंगस कितनी ज़िद्दी होती है। फंगस से पपीते को भारी खतरा होता है और हमें फंगस को विकसित नहीं होने देना है, इसीलिए उसको अनुकूल वातावरण न मिले, इसके लिए हमें पानी को नियंत्रित मात्रा में पौधे को पहुंचाना है।
बराबर है, क्योंकि वाटर मैनेजमेंट यदि आपका अच्छा रहेगा, थोड़ी ड्राइनेस सॉइल में बना के रखना है कि फंगल इन्फेक्शन डेवलप नहीं हो। होता क्या है टेक्निकल कि ऊपर से बहुत धूप की अधिकता रहती है, कृषक धूप को देखते हुए नीचे पानी ड्रिप से काफ़ी चलाता है और जैसे ही उसको फेरेबल मौसम फंगल को मिला कि नीचे पौधा आपका जड़ सड़न तना गलन स्टार्ट हो जाएगा।
हाँ, यानी कि फंगस के लिए वो बड़ा फेवरेबल मौसम है, तेज़ गर्मी और ज़्यादा नमी।
मौसम है पानी की अधिकता, बस
तो भैया गर्मी का तो अपन कुछ कर नहीं सकते, वो तो सूर्य देवता की कृपा के ऊपर निर्भर करता है।
सही है।
<laughs> और हम पानी के ऊपर नियंत्रण कर सकते हैं, तो हमें पानी पर नियंत्रण करना है ताकि तेज़ गर्मी और ज़्यादा नमी ये दोनों एक साथ पौधे के आसपास न पनपे, नमी मेंटेन रहे, नियंत्रित रहे।
ये मैनेजमेंट हमको सिर्फ करना है बारिश तक।
बारिश तक करना है।
बारिश के बाद तो ऑलरेडी पानी ऊपर से स्टार्ट होता है, उसमें पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और उसके बाद अक्टूबर से अक्टूबर से स्टार्ट होता है। तो वाटर मैनेजमेंट एक चीज़ और ध्यान रखने वाली है।
अक्टूबर के बाद जब बारिश खत्म हो जाती है सितंबर अक्टूबर में, तो पपीते में फ्लड irrigation बिल्कुल ना करे जनवरी तक। ये सबसे इंपॉर्टेंट विषय है, सबसे महत्वपूर्ण विषय,
अच्छा। अक्टूबर से जनवरी फ्लड irrigation नहीं करना है।
न करे, ओनली ड्रप।
उत्तर भारत के क्षेत्र में जहाँ जहाँ ठंड ज़्यादा होती है उस क्षेत्र की बात कर रहे हैं आप।
बिल्कुल। तो आ, ये महाराष्ट्र में भी करते हैं कृषक।
महाराष्ट्र में भी करते हैं।
प्रैक्टिकल इसके लाभ क्या मिले हैं कि यदि हम ड्रिप से ही पानी देते हैं,
हम्म। यानी कि नियंत्रित और कम मात्रा में पानी देते हैं।
हाँ, तो उसमें क्या रहता है कि वायरल इन्फेक्शन डाउनी के चांस जीरो हो जाते हैं। फ्लड irrigation से वायरल इन्फेक्शन और डाउनी बहुत ज़्यादा आता है।
डाउनी मीन्स पाउडरी मॉल्ड्यू और डाउनी, ओके, ये दोनों फंगस से संबंधित बीमारियां हैं।
हाँ, डाउनी और पाउडरी मिल्ड्यू दोनों फंगस है, पत्ते पीले होके स्पीड से ड्रॉप होंगे तो समझ जाना कि फंगल इन्फेक्शन आपके फ्लड irrigation के कारण हो रहा है।
हम्म हम्म। अच्छा।
आपको क्रॉप को लंबा चलाना है तो विशेष ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं कि बारिश के बाद जब बारिश ख़त्म हो जाती है सितंबर अक्टूबर में तो डबल ड्रिप लगाएं।
हम्म।
जैसे हम बात करते हैं आठ फीट का बीच में गैप हम दे, देते हैं तो उसमें दो लीटर चलाएं ड्रिप का।
जी। जी।
पौधे के दोनों आइट साइड में दो दो लीटर हो, पौधे के इधर एक लीटर, पौधे के इधर की साइड एक लीटर, हर लाइन में दो ड्रिप रखना चाहिए और उससे ही पानी चलाना है।
हम्म। अच्छा।
और यदि उससे पानी चलाते हैं तो डाउनी और आपका वायरल इन्फेक्शन, पाउडरी मिल्ड्यू जैसी जो बीमारियां हैं इनके चांस बहुत कम रहते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म। जी।
क्रॉप को लंबा समय मिल जाता है, लाइफ सर्कल उसका दो महीने तक बढ़ जाता है।
हम्म।
तो ये एक बहुत बड़ा टेक्निकल इशू है
जी। अच्छा, मतलब पानी के मैनेजमेंट से हम फंगस से संबंधित बीमारियों को बहुत हद तक रोक सकते हैं। ये बड़ा नेचुरल उपाय है। और इसी के साथ में जैसे हम पहले से बता रहे आ रहे हैं कि रेगुलर ट्राइकोडर्मा आप ड्रिंचिंग करते रहेंगे तो उससे भी फंगल इन्फेक्शन जो है वो विकसित नहीं हो पाएगा या उसमें भारी मात्रा में बचाव मिलेगा। चलिए, ये तो हो गई हमारी आ, पानी के विषय में बात।
जी। वाटर मैनेजमेंट।
और अब आपने जनवरी तक भी बता दिया, अब जब हार्वेस्टिंग आता है तब पानी कैसा रखना है?
देखिए, हार्वेस्टिंग हार्वेस्टिंग स्टेज के बाद पानी थोड़ा बढ़ता है। क्यों? क्योंकि फ्रूट ऑफ नंबर्स काफ़ी रहता है, पचास पचास सौ सौ फ्रूट प्लांट के ऊपर लगा रहता है, तो हार्वेस्टिंग स्टेज पर तो पानी ज़्यादा ही देना पड़ता है। और जनवरी के बाद फ्लड irrigation स्टार्ट कर सकते हैं। पपीता वैसे नॉर्मली अक्टूबर से हार्वेस्टिंग स्टेज चालू हो जाता है, उस समय ठंडी रहता है, उस समय पानी अधिक नहीं भी दिया तो भी चलेगा। पानी का फिर रिक्वायरमेंट जो आपका रहेगा पंद्रह जनवरी मकर संक्रांति के बाद से पानी का रिक्वायरमेंट प्लांट का अधिक रहता है।
अच्छा।
फिर वहाँ से आप यदि फ्लड irrigation करते हैं, ग्रेनुलर फर्टिलाइज़र हर लगभग फर्टिलाइज़र पे थोड़ा लेट आएंगे, बट आपको अभी वाटर मैनेजमेंट बात करते हैं, तो उस समय अपन जनवरी से फिर उसको फ्लड irrigation स्टार्ट कर सकते हैं, उसमें कोई नुकसान नहीं है और बहुत अच्छा फ्रूट का क्वालिटी भी मेंटेन होता है, फ्रूट वेट पे अच्छा चढ़ता है।
हम्म हम्म।
विशेष ध्यान रखने वाली ये बात है कि ठंडी की जब अधिकता हो उस समय पानी ना चलाए, क्योंकि उसमें टेक्निकल फॉल्ट कहाँ आता है, एक कलर और टेस्ट आपका गायब हो जाएगा साहब।
अच्छा, ये नहीं कि ज़्यादा ठंड हो तब ज़्यादा पानी ना चलाएं, क्योंकि उसमें जो कलर और टेस्ट जो आता है फ्रूट के अंदर वो, हाँ मतलब हार्वेस्टिंग तो चल ही रहा है आपका अक्टूबर नवंबर से,
न चलाएं, बिल्कुल फीका हो जाएगा, कलरहीन हो जाएगा।
बराबर।
तो फीका हो जाएगा ठंडे मौसम में अगर पानी चला दिया तो। तो स्वाद नहीं आएगा, खाने वाले को मज़ा नहीं आएगा और उसका जो कलर है, जो उसका एक ब्राइट रेड कलर आता है, वो उतना अच्छा नहीं आएगा।
भाई किसान भाइयों के दिमाग में एक आइडिया आता है, सर आप ऐसा बोलते हैं कि पानी नहीं चलाना कैसा है, अब वो भी बता देता हूँ कि पानी कैसे चल, भाई हफ्ते में एक दिन चला दो पाँच घंटे, छः घंटे चला दो, आठ दिन, हाँ आठ दिन, हाँ आठ ड्रिप ड्रिप से आठ दिन फिर पानी मत दो।
हाँ। हम्म। ड्रिप से ड्रिप से। अच्छा।
ठंडी में ऐसा चलाना है, एक दिन भरपेट चला दिया, उसके बाद आठ दिन तक पानी नहीं चलाना है।
अच्छा। फिर जैसे गर्मी आने लगी जनवरी एंड होने के बाद में फरवरी से,
जनवरी से तो फिर आपको पर डे चार पाँच घंटे, तीन घंटे, चार घंटा, पाँच घंटा
यानी कि जो बड़े पौधे हैं उनके अंदर पर डे आपको पर्याप्त मात्रा में पानी चलाना पड़ेगा बड़े पौधों में,
आपको चलाना पड़ेगा, पानी चलाना पड़ेगा। हाँ, और हफ्ते में एक बार फ्लड irrigation भी करना पड़ेगा,
और हफ्ते में एक बार फ्लड भी देना ही पड़ेगा।
देना ही पड़ेगा।
चलिए, ये बहुत अच्छी बात हुई। तो हम इस ऑडियो के अंदर अभी हम इसे irrigation तक, यानी कि सिंचाई की व्यवस्था कैसे रखें, पानी कैसे चलाए, इस तक ही सीमित रखते हैं और इसके ठीक बाद में हम अगले ऑडियो के अंदर बात करते हैं फर्टिगेशन के लिए।